एक बुढ़िया माई के ग्वालियो बछलियो नाम को बेटो थो। बुढ़िया माई बेटा के लिए बारह महीना की बारू चौथ किया करती। बेटो लकड़ी लाया करतो और दोनों माँ बेटा उन्हें बेच कर गुजारो करता। बुढ़िया माई रोजीना लकड़ियाँ में से दो लकड़ी अलग रख लेती और चौथ के दिन बेटा से ओला बेच कर सामान ले आती और पांच चूरमा का लाडू बनाती। लाडू एक आप खाती, एक बेटा न खुआती। एक चौ एक दिन चौथ का दिन बेटो आपकी पड़ोसन का गयो, वह भी चूरमो बना रखी थी। तो पूछो कि आज के है सो थे चूरमो बना रखा हो। पड़ोसन बोली, मैं तो आज ही बनाया हाँ, तेरी माँ तो हर चौथ का दिन बनावा है, तने आज खाना दियो कि नहीं? बेटो बोलो, दियो तो थो। पड़ोसन बोली कि तू लकड़ियाँ लावा है जी में से तेरी माँ ओला बेच कर चूरमो बनावा है। बेटो माँ का कना गयो, बोलियो कि मैं तो इतनी मेहनत से लकड़ी लियाऊँ हूँ और तो चूरमो कर कर के खावा है, सो के तो मने छोड़ दे के चौथ माता ने छोड़ दे। माँ बोली, बेटा मैं तो तेरे लिए ही व्रत करूँ हूँ, सो तेरी भलाई के लिए ही तने छोड़ दूंगी, चौथ माता ने तो कोनी छोड़ूं। जना बेटो घर से जाने लाग्यो तो माँ बोली कि तू जावे है तो चौथ माता को नाम पूर दिए, संकट दूर हो जासी। बेटो सोचो कि है तो झूठी बात पर अपनों के लियो ले लेवांगा। घर से चाल्यो तो थोड़ी दूर गयो तो देखा है तो खून की नदी बवा है, कठिन भी रास्तो कोनी मिलियो। जद आखा पूर कर बोलियो, हे चौथ माता, अगर यह नदी सूख कर रास्तो हो जावे तो तू साची है। इतना में ही नदी सूख कर रास्तो होगी। आगा न गयो तो जाते न बावड़ी उजाड़ में रात होगी। चारों तरफ बाघ बघेरा बोलने लग गया। जद आखा पूर कर बोलियो कि हे चौथ माता, मने रास्तो मिल जावे, नहीं तो ये जानवर मने खा लेसी। इतना में ही रास्तो मिल गयो। आगा ने एक राजा की नगरी में गयो। राजा हर महीना एक आदमी की बलि देतो। एक बुढ़िया माई का घर गयो तो देखा माई पूड़ा तो पोती जावे है और सागे सागे रोती भी जावे है। जद वह पूछो कि माई रोवे क्यों है? बुढ़िया माई बोली कि मेरो तो एक ही बेटो है, वह राजा का बलि चढ़ जासी, ये पूड़ा ऊके लिए ही बनाऊँ हूँ। वह बोलियो कि माई ये पूड़ा मने पेट भर के खिला दे, मैं तेरा बेटा के बदले चलो जाऊंगा। माई उन्हें पूड़ा खुआ दिया। रात ने सोते समय बोलियो कि राजा को बुलावो आवे तो मने उठा दिए। आधी रात ने बुलावो आयो। माई सोचने लागी कि पराये पूत ने कईया बलि चढ़ा देऊं, पर इतना में ही वह उठ गयो और जाने लागे तो बुढ़िया माई ने बोलियो कि मेरी कोथली और लाठी धरी राखिए। माई सोची कि आज तक तो कोई भी पाछो कोनी आयो, यो के आसी। राजा का आदमी उन्हें ले गया और आ, आवा में चिण दियो। जद वो आखा पूर का बोलियो कि हे चौथ माता, दो संकट तो टाल दियो, यो भी तू टाल दिए। इतना में ही आवा पककर तैयार हो गयो। दो दिन बाद आवा कने छोरा खेला था। आवा पर कंकड़ी मारी तो उनमें से आवाज़ हुई। छोरा राजा ने जाकर बोलिया कि राजा तेरो आवो तो पक गयो। राजा सोचो कि छह महीना में आवो पक्यो कोनी, तीन दिन में कईया पक गयो। जाकर देखा है तो सोना चांदी का कलश हो गया। उतारने लग गया तो अंदर से बोलियो कि धीरे धीरे उतारो, माए मानस को काम है। राजा का आदमी बोलिया कि इमा तो कोई कदे कोई कोनी बोलतो, आज कौन भूत प्रेत बोलने लाग्यो है। अंदर से बोलियो कि मैं तो वो ही आदमी हूँ जी का थे बैठायो थो। अंदर जाकर देखा तो हरिया हरिया ज्वारा उग रहा है, आखा पूर का बैठो है। राजा का आदमी राजा ने सारी बात बताई तो राजा आयो और पूछो कि तू कौन है और कईया बच गयो। वह बोलियो कि मेरी माँ चौथ को व्रत करती, सो मैं तो चौथ माता का प्रभाव से बच गयो। जना राजा उन्हें बोलियो कि एक घोड़ा पर तो तू चढ़, एक घोड़ा पर मैं चढ़ जाऊंगा और तेरा हाथ पर मैं सांकली घाल देवांगा। अगर सांकली खुल कर मेरा बन जासी तो चौथ माता साची है। दोनों घोड़ा पर चढ़ गया तो वो आखा पूर का बोलियो कि हे चौथ माता, मेरी लाज राखिए। इतना में ही सांकली खुल कर राजा का बन गई। राजा सोचो चौथ माता तो साची है। राजा आपकी बेटी को ब्याह उका सागा कर दियो। वो वठे ही रहने लग गया। बोला सारा दिन हो गया तो एक दिन वह आपकी लुगाई ने बोलियो कि आज तो हमारा गांव कानी बिजली चमका है। रानी पूछी कि थारा गांव भी है के? बोलियो हाँ, मेरा एक माँ भी है। अब आपा देश चालांगा। राजा उन्होंने बहुत सारो धन देकर विदा कर दियो। उरी ने बुढ़िया माई से लकड़ी तो काटी कोनी जाती तो वह गोबर चून कर छाना बेचकर रोटी खाती। पड़ोसन उका बहू बेटा ने आता देखकर बोली, बुढ़िया माई तेरा बेटा बहू आवा है, भोलो सारो धन लाया है। बुढ़िया माई बोली कि मेरा करम में कठे बेटा बहू लिखेड़ा है, एक बोटो बेटो थो जिको न तू लगा सिखा कर काट दियो, पन जी मान्यो कोनी और बटोड़ा पर चढ़कर देखा तो साचा ही आवा है। बेटा बहू सासू का पगा पड़ गया और बोलिया कि मैं तो चौथ माता का प्रभाव से ही पाछा आया हाँ। सारी नगरी में हेलो फिरा दियो कि बेटा की माँ, पुरुष की लुगाई सब कोई चौथ को व्रत करियो, तेरह चौथ करियो, तेरह नहीं तो चार, चार नहीं तो दो, तो सब कोई करियो। हे चौथ माता, जिसो बुढ़िया माई का बेटा को संकट काटियो, बीसो सबको काटियो। कहता न सुनता रह, होकारा भरता ना, अपना सारा परिवार को काटियो, म्हारो भी काटियो।
एक मिंटको एक मिंटकी था। मिंटकी रोजीना विंदायक जी की कहानी कहती। एक दिन मिंटको बोलियो कि तू रोज पराया पुरुष को नाम लेवे है, अगर अब लेवेगी तो मोगरी से सर फोड़ देऊंगा। विंदायक जी गुस्सो हो गया। राजा की बांदी आई, दोनों ना पाथ में घाल कर लेगी और चूल्हा पर चढ़ा दियो। दोनों जना सेजने लाग गया तो मिंटको बोलियो, मिंटकी बहुत कष्ट आयो, तेरे विंदायक जी ने सुमर, नहीं तो आपा दोनों मर जावांगा। मिंटकी सात दफा संकट विंदायक संकट विंदायक कयो। दो सांड लड़ता आया, पात के सींग की मारी, पात फूट गयो। मिंटको मिंटकी सरोवर की पार में चला गया। हे विंदायक जी महाराज, जहाँ मिंटका मिंटकी को कष्ट काट्यो वहाँ ही सबको काटियो। कहता सुनता ना, होकारा भरता ना, अपना सारा परिवार को कष्ट काटियो।